अनजाता अनजाता नीत तुम्हारा अनजाता पगपगपर है संग तुम्हारे अनजाता रहू की कानों का बन के पतीना सेचता है धर की का सीना मेहनत का तेरी हख दिलवाने नई तक्नी नई खोज बताने अशुधन को गुर्वान बनाना पौद सुरक्षा घोत गिलाना धेती के सब गुर समझाने भारत का सरसाज बनाने आठ्छा पहर है संग तुम्हारे अनजाता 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 नवसकार मैं श्व्यता वटचारे आप सभी दर्शकों का अनजाता कारक्रम में स्वागत करती हूँ हर रोज की तरह कारक्रम में हम लेकर आते हैं खेती बारी से जुड़ी हुई बहुत सी लापकारी जानकारियां तो चलिए सबसे पहले देखते हैं क्या है विशेश आपके लिए आज की कारक्रम में धान की फसल में कीच रोगों का नियंतरण भाग पार मौसम आधारित सापता है कुशी सला धान की फसल में कीच एवं रोगों की प्रबंधन की क्रमवार्श रिंखला में कल आपने धान में लगने वाले कीच और रोगों के नियंतरण के लिए सस्स विधियों के बारे में जाना आज हम आपको इनके प्रबंधन की विभिन विधियों के अंतरगर्त या अंत्रिक विधी के बारे में बताएंगे आज हम आपको इनके प्रबंधन के दूसरे भाग यांत्रिक विधी पर जानकारी प्राप्प करते हैं पौध रोपन के समय पौध के अगरभाग की कटाई कर रुपाई करें ऐसा करने से पौधे के अगरभाग में रहने वाले तनाचेदक कीट के अंडे नश्ट हो जाते हैं धान के केशवन वपत्ती लपेटक कीट के नियंत्रन के लिए कीट नाशक का छिरकाव करने से पहले पसल के उपर नारियल की रसी को खेतों के दोनों करफ पकड़ कर चलाएं ऐसा करने से पत्ती के अंदर रहने वाले कीट बाहर आ जाते हैं या गिर जाते हैं इसके बाद चिलिया के खाने की वज़े से और रसायनी कीट नाशक दवा का छिड़काव करने से इस कीट से निजात मिल जाती है पत्ती के उपर रहने वाले अंड समू दिखाई देते ही इसे तोड़ कर नश्ट कर दें ऐसा करने से कीट की संख्या को प्रारमधिक अवस्था में कम कर सकते हैं खेतों में एक दो मीटर की उचाई पर प्रकाश प्रपरंच की ववस्था करके उसके नीचे कटोरे में थोड़ी मात्रा में मिट्टी का तेल या कीट नाशक मिला कर पानी में रखते हैं ऐसा करने से वैस्क कीट प्रकाश की ओर आकरशित होकर पानी में गिर कर मर जाते हैं विद्यूत की उपलबदा नहीं होने पर रात्री में आग जलाने से कीट आग की तरफ आकरशित होकर जल कर मर जाते हैं धान की फसल में लगने वाला तना छेदक कीट के निरिक्षन तथा पता लगाने एवं प्रकोप की अधिकता को जानने के लिए जरूरी है कि फेरोमेंट ट्रैप फसलों के उपर एक फिट उचाई पर एक एकड के लिए तीन फेरोमेंट ट्रैप लगाना चाहिए इससे फेरोमेंट से निकलने वाली गंद के कारण नर्कीट आकरशित होकर फस जाता है एक फेरोमेंट में 32 से 35 व्यस्क नर्कीट प्रतिस अफ्ता फसते हैं तो समझ लें कि कीट नाशक दवा का छड़काओ करना जरूरी है आठ फेरोमेंट ट्रैप प्रति एकड लगाने से अधिक्तम कीटों पर नियंत्रण किया जा सकता है इसके कारण रासायनिक तवा के इस्तमाल में भी कमी कर सकते हैं पुष्पन अवस्था तक 5 से 6 प्रति एकड पक्षी आशरे स्थल देने से पक्षी उस पर बैठ कर फसल को नश्ट करने वाले कीटों का भक्षन करते हैं लेकिन पुष्पन अवस्था के बाद दाना बनते समय इस पक्षी आशरे स्थल को हटा देना चाहिए एक जीव का प्रयोग करके दूसरे जीवों का नियंतरन करना जैविक नियंतरन कहलाता है दूसरे फसलों से तुलना की जाए तो धान में जैग वातावरन जैग कीट ज्यादा संख्या में रहते हैं जो हानिक कारक कीट को खा कर किसानों को मदद करते हैं इसका मतलब प्रकर्ती सम्तुल्यता से सुरक्षा हो जाती है समेकित नाशी जीव प्रबंदन में हमारा उदेश्य एवं लक्षय भी यही है जियो और जीने दो यह सिधान पौद संग्रक्षन का प्राण है अंधा धुंद और अत्यधिक मात्रा में रासाइनिक दवाओं के छड़काओं से कीट के साथ साथ जैव कीट भी मर जाते हैं इसलिए रोब कीट के प्रकोफ को ध्यान में रखना सदरूरी है इसके लिए सप्ता में एक बार खेतों में जाकर प्रती एकर प्रतेक पांच अलग-अलग इस्थानों पर 25 जुंड निरिक्षन करके हानिकारक कीट को एवं हानिकारक कीट को खाने वाले मित्र कीट की संख्या को गिंती करें हानिकारक कीट दो भाग तथा मित्र कीट एक भाग रहे तो पसल पर अधिक आर्थिक शती नहीं होती है धान की पसल में हानिकारक कीट को नियंत्रन करने वाला प्राक्रतिक शत्रू है मकडी, लेडी बर्ड बिट्टल, ड्रेंगन मक्षी, मिरीड बग, गुलाबी कीट केवल इतना ही नहीं, ब्रैकेन, ट्राइको जियोरी टेलिनोमस जैसा जीव हानिकारक कीट अंडा अवस्था को खाकर किसानों की मदद करता है प्रेयोग शाला में तैयार किये गए बायो कीट नाशी या बायो एजेंट का प्रेयोग करें कुछ शेत्रों में धान का तना छेदर की, पत्ती, मोड़क कीट के अंडों के परजीवी प्राइको ग्रैमाज 5 से 6 बार 1 लाग प्रॉड प्रती हेक्टेर के हिसाब से 15 से 20 दिन रोपाई उपरांत के 15 दिन अंतराल पर प्रेयोग करें भूरा सफेद एवं हरा पुद का कीट के नियंतरन हेतू मिरीट बग एवं मकडी विशेशकर लाइकोसा प्रजाती तीन मकडी प्रती पुझ से पूर्ण नियंतरन की संभाव न रहती है पौधी रोपन के 30 दिन तक रासायनिक दवा का अत्यधिक मात्रा में छड़काओ नहीं करें रासायनिक दवा छड़काओ करने से पहले नीम आधारित दवा का छड़काओ करें तो नीम गंद के कारण कीट खेतों से दूर भागते हैं तथा फसलों पर अंडे नहीं दे पाते हैं इसके लिए नीम तेल 3-5 मिली लीटर को थोड़ा साबुन के घोल में मिला कर प्रती लीटर पानी का फसलों पर छड़काओ करें समय की नाशी जीट प्रबंधन में आखरिक विकल रासायनिक कीट नाशकों का प्रयोग सभी विदियों का प्रयोग करने के बाद ही अंतिम अस्त्र है रासायनिक कीट नाशक दवा का प्रयोग वह भी कीट की आकरमक्ता को समझने के बाद आर्थिक शती स्तर को पार कर जाए तो कौन-कौन से कीट का आर्थिक शती स्तर कितना है तथा कौन-कौन सी रसायनिक गवा का प्रयोग करना है इसके बारे में अभी देखेंगे झाल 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 तो इस तरहा शती स्तर के नीचे कीट एवं रोग का प्रकोप रहता है तो रासायनिक दवाओं का छड़काओं सरूरी नहीं है केवल यदि शती स्तर से उपर कीट रोग आ जाए तभी रासायनिक दवाओं का छड़काओं करना है फसल की अवस्था की वज़ा से कौन कौन से कीट नाशक रोग कीट के उपर प्रभाव डालते हैं अब हम इसकी जानकारी लेते हैं यह थी कुछ उप्योगी जानकारिया आप लेते हैं छोटा सब एक जल लोटेंगे और कारकर में आगे हैं महतवपूंट जानकारियां बने रही हैं हमारे साथ अनदाता, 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 नीत तुम्हारा अनदाता, पगपग पर है सनदाता नवसकार मैं श्व्यदा वटचारिया आप सभी दर्शकों का अनदाता कारकर में स्वागत करती हूँ हर रोज की तरह कारकर में हम लेकर आते हैं, खेती बाड़ी से जुड़ी हुई बहुत सी लाफकारी जानकारियां तो चलिए सबसे पहले देख तुम्हारे अनदाता, रहू की कानों का बन के पतीना, तेचिता है धर की का सीना, महनत का तेरी हख दिलवाने, नई तक्नीक न खोज बताने, अशुधन को गुणवान बनाना, बोद सुरक्षा घोत गिलाना, खेती के सब गुर समझाने, भारत का सरसाज बनाने, आठो पहर है संग तुम्हारे अनदाता अनदाता